Student, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपकी जो है दिसंबर माह का असाइनमेंट करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के लिए, जिसमें आपका सब्जेक्ट है Economics है, यानी कि अर्थशास्त्र का है। दिसंबर का असाइनमेंट नंबर फोर है। तो इसका पार्ट वन में अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें मैंने जिसमें मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फोर्थ करा दिया था पहले। इसमें हम वन, टू और थ्री क्वेश्चन थ्री क्वेश्चंस करने वाले हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक भी कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर ज़रूर करना, क्योंकि आपको एक एक वीडियो हमारे जो चैनल पे प्रोवाइड की गई है ट्वेल्थ क्लासेस की, जो बाकी सारे सब्जेक्ट्स की हैं, वो काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके विद रिटर्न फॉर्म में Pdf में आपको प्रोवाइड की जा चुकी हैं। तो इसमें जो आपको Pdf दी जा रही है और जो भी कंटेंट दिया जा रहा है, क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं, काफ़ी ऑथेंटिक है। प्लस आपको ट्वेल्थ क्लास की ज्योग्राफी, आपकी pol science, history, English, Hindi आपको सारी ऑलरेडी अपलोड हो चुकी हैं। तो जाइए फटाफट देखिए वीडियो और समझ समझ के लिखिए, क्योंकि सबसे इम्पॉर्टेंट है आपको समझ के लिखना। बाकी आपको जो Pdf प्रोवाइड करा रहे हैं या सीधे इस तरीके से शो कर देते हैं, ये देखो ये देखो इतना ये क्वेश्चन है, तो इतना इनफ नहीं है। सबसे पहले अगर आपको असाइनमेंट दिए जा रहे हैं ये, तो ये आपकी प्रैक्टिस के लिए दिए जा रहे हैं, ताकि आप बोर्ड एग्जाम में, जैसे आपका C D C G board का एग्ज़ाम होगा, तो आप वहाँ जाके जब आप पेपर देने बैठो तब अच्छे से पेपर को अटैम्प्ट करो। सबसे पहले आपको क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करना है, क्वेश्चन में कहना क्या चाह रहा है, उसके बाद आंसर्स को आपको लिखना है। तो एक तरीके से आपके जो Cg board की जो प्रैक्टिस है वो कराई जा रही है ता, ताकि आपकी लिखने की एबिलिटी बढ़ जाए। इसीलिए बस टेंथ और ट्वेल्थ के ही असाइनमेंट आ रहे हैं, क्योंकि इसमें लिखना मस्ट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्लासेज में होता है इस टाइम पर आपके टेस्ट स्टार्ट हो जाते हैं, टीचर्स एक एक क्वेश्चन के टेस्ट लेने स्टार्ट कर देते हैं। बट इस टाइम पे लॉकडाउन कोविड नाइन्टीन की वजह से आपको घर पे रहना पड़ रहा है, जिससे ये चीज़ मिस हो रही है, इसलिए आपको असाइनमेंट्स दिए जा रहे हैं। तो इसे समझ समझ के लिखने की कोशिश करें, क्योंकि अगर आप Economics के छात्र हैं तो Economics समझने पे है। अगर आपने Economics समझ लिया, आपने अंडरस्टैंड कर लिया, तभी लिख पाओगे, अदरवाइज़ आप नहीं लिख पाओगे। तो बच्चे जाएं हमारे चैनल पे, आपको इंग्लिश का और हिंदी के भी असाइनमेंट अपलोड कराए गए हैं। अगर आपने नहीं समझे तो उसे देखें, समझें और तब लिखें। ओनली किसी के Pdf देख के उसे नोट कर लेना मेरे हिसाब से ये इनफ नहीं है, क्योंकि आगे आपको ही बोर्ड का एग्ज़ाम देना है ट्वेल्थ क्लास का। तो आपको इतना लिखना आना चाहिए, क्योंकि एक प्रैक्टिस है जिससे आपकी मेंटल मेंटल एबिलिटी जो यानी कि माइंड सेटअप है अच्छे से सेट हो जाएगा कि क्वेश्चन को हमें किस प्रकार प्रकार से अटैम्प्ट करना चाहिए, कितने वर्ड्स में लिखना चाहिए, कितना लिखना हमारे लिए इनफ होगा। तो आइए हम फटाफट स्टार्ट करते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, परिवार क्षेत्र में आय के चक्रीय प्रवाह का सचित्र व्याख्या कीजिए। तो इसमें दिया है परिवार क्षेत्र में जो आय का यानी कि जो इनकम का फ्लो होता है, पर्टिकुलर जो आय होती है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पे जाती है, तो उसका इसमें हमें चक्रीय प्रवाह बताना है, चित्र द्वारा इसकी व्याख्या करनी है। तो आइए हम इसे पढ़ते हैं और साथ के साथ समझते हैं। तो आय का चक्रीय प्रवाह, तो बच्चों ये आपका इसमें डायग्राम है जो इस तरीके से बनेगा। सबसे पहले मैं आपको डायग्राम ही समझाऊंगी ताकि आपको जो इसमें लिखी हुई चीज़ें वो समझ में आनी चाहिए। तो ये देखो, इसमें हम बात कर रहे हैं पर्टिकुलर एक परिवार की बात कर रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पे परिवार लिखा है। तो इसमें क्या होता है, परिवार क्या देता है, देखो परिवार क्या देता है, ये क्या देगा, अपनी मजदूरी देगा, क्योंकि परिवार के ही लोगों से निकल के कोई ना कोई सदस्य जाता है, मजदूरी करता है, ये ही इस पे क्या देते हैं, ब्याज देते हैं, और परिवार ही जो लाभ वगैरह होता है इनको लाभ प्राप्त होता है, जो साधन मतलब भुगतान जो परिवार करता है, लगान भी यही देते हैं। तो इसमें क्या होता है, जैसे ही परिवार मजदूरी करेगा तो व्यावसायिक फर्में जो इसमें आएंगी, व्यावसायिक फर्में, इसमें क्या होगा, इसके बाद उपभोग व्यय, यानी कि जो भी वस्तु को खरीदने के लिए हम जो व्यय करते हैं, जो हम चीज़ें खरीदते हैं, जो जो भी हमने उस पर परचेस करने पे जो व्यय यानी कि जो चीज़ हमने दी है, उसके बाद वही चीज़ें उपभोग व्यय कहाँ जाती है वापस परिवार। मतलब जिस तरीके से एक यहाँ से कोई भी व्यक्ति निकल के यहाँ जाता है, अगर एक आपका चिप्स का पैकेट भी बन रहा है तो इसमें अपना रोल प्ले कर रहे हैं चिप्स के पैकेट बनाने में, तो ये क्या है, व्यावसायिक फर्में हैं, चिप्स का पैकेट बना रही हैं, ये फर्में क्या बना रही हैं, चिप्स का पैकेट बना रही हैं। तो वो चिप्स का पैकेट बच्चों कौन खरीद रहा है, हम ही लोग तो खरीदते हैं, हम में से ही जो आपके पेरेंट्स वगैरह हैं, जो आसपास के लोग हैं, जो मजदूरी इस तरीके से कार्य करते हैं, कहीं ना कहीं कंपनी वगैरह कहीं पे भी जो कार्य कर रहे हैं, तो क्या होता है, वही चीज़ें हमारे पास घूम के आ रही हैं, उसी को क्या करते हैं हम लोग उपभोग करते हैं, उसको हम पैसे दे के उसे खरीदते हैं। तो किसका बेनिफिट होता है, परिवार का ही बेनिफिट होता है इसमें। तो इस तरीके से, और ये क्या है, मुद्रा द्वारा, तो इसको क्या मिलती है, अगर परिवार का कोई मजदूर यहाँ पे गया तो उससे क्या मिलेगा, उससे उसकी इनकम जनरेट होगी, उसी इनकम से फिर ये चीज़ें खरीदेंगे। तो ये जो चक्रीय प्रवाह आपका इस तरीके से चलता रहता है, तो इसे आपको ये याद होना चाहिए। आइए हम देखते हैं, इसको पढ़ते हैं। अर्थव्यवस्था में वस्तुओं की उत्पादन प्रक्रिया से आय, ये आय य आय का सृजन होता है। परिवार द्वारा वस्तुओं की मांग की जाती है। किसके द्वारा, परिवार द्वारा वस्तुओं की मांग की जाती है। जैसे आपकी डेली बेसिक नीड क्या है, सुबह सुबह आपको दूध, आपके घर में दूध का पैकेट चाहिए, ब्रेड का पैकेट चाहिए, और जो आटा, दाल है, चावल है, तो ये बेसिक नीड है जो आपके घर में बहुत ज़रूरी है, तो इन वस्तुओं की मांग होती ही होती है। और उत्पादकों द्वारा वस्तुओं का उत्पादन व पूर्ति की जाती है। तो हम लोग क्या करते हैं, परिवार क्या करता है, वस्तु की मांग करता है, और उत्पादक यानी कि जो वस्तु बनाने वाला है वो क्या करता है, उसकी उसका उत्पादन करता है, उसकी पूर्ति करता है। मान लो चिप्स के पैकेट, सबको चिप्स का पैकेट खाना है तो वो उसका उत्पादन करेगा और मार्केट में उसे भेजेगा। मार्केट में भेजना इसकी एग्जैक्टली क्या है, उसकी पूर्ति कर रहा है वो। आय के चक्रीय प्रवाह का संबंध किससे होता है, परिवार संबंध परिवारों एवं उत्पाद को किए गए मांग एवं पूर्ति से ही है। तो यही है, परिवार क्या कर रहा है, मांग करता है और जो उत्पादक है उसकी पूर्ति करता है। तो पूर्ति जब होती है, पूर्ति यानी कि मार्केट में जो भी चीज़ बेचने के लिए उपलब्ध है। ये चक्रीय प्रवाह वास्तविक और मौद्रिक मजदूरी के रूप में होता है। तो किसके रूप में होता है, वास्तविक मजदूरी और मौद्रिक मौद्रिक मजदूरी के रूप में होता है। उत्पादित वस्तुओं और उत्पादन साधन वास्तविक प्रवाह के अंग हैं। तो वास्तविक जो उत्पादित वस्तुएं हैं और उत्पादन साधन, ये किसके हैं, वास्तविक जो प्रवाह है उसके अंग हैं, जबकि साधन भुगतान उपभोग के मौद्रिक प्रवाह के अंग है। जो साधन भुगतान है किसके हैं, उपभोग में मौद्रिक प्रवाह के अंग हैं। तो इसमें इतना ही था। तो आपको ये क्लियर हुआ होगा कि किस तरीके से हम ही अपनी सेवाएं देते हैं एंड then उस चीज़ का हम ही बाद में उपभोग करते हैं। तो इस तरीके से जो एक फ्लो चलता रहता है और मुद्रा का इधर से इधर आदान प्रदान होता है। क्योंकि यहाँ पे अगर कोई काम करने गया, जो व्यक्तिगत फर्में हैं यहाँ पे जो भी हो, इनको बेनिफिट हो रहा है, परिवार को ही मिल रहा है बेनिफिट होगा, तो इसी को ही ये इस जो वस्तु आई है इसको कौन खरीदेगा, परिवार ही खरीदता है। तो चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। आपके निम्नलिखित सामान को से आय विधि, निम्नलिखित को आय विधि के द्वारा राष्ट्रीय आय की गणना करनी है। समंको बच्चों यहाँ पे होगा आपका समंको, आप क्वेश्चन भी देख सकते हैं, यहाँ पे आपका आएगा, मैं यहाँ लिख देती हूँ, यहाँ पे आएगा आपका समंको, टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है टाइप करने में, तो यहाँ पे आय, ओके क्लियर है। तो आइए हम इसका डायरेक्ट हल देखेंगे, जो इसका क्वेश्चन आप वहाँ से नोट कर सकते हो। मैंने ये क्वेश्चन लिखा है, उसके बाद डायरेक्ट मैंने यहाँ पे हल करवाया है। तो देखो राष्ट्रीय आय की जो गणना होती है, राष्ट्रीय आय की गणना में जो उसमें दिया हुआ था, तो राष्ट्रीय आय की गणना कर्मचारियों का पारिश्रमिक था, प्लस लगान था, लाभ था, ब्याज था। तो राष्ट्रीय आय में देखो बच्चों कर्मचारियों का पारिश्रमिक जुड़ता है, उसमें जो राष्ट्रीय आय में जोड़ा जाएगा, लगान भी जोड़ी जाती है, जो इनको लाभ होता है वो भी जोड़ा जाता है और ब्याज भी जोड़ा जाता है। तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था ये। तो इसमें सारी की सारी चीज़ें हमने ऐड कर दी जो दे, दे रखी है। कर्मचारी का पारिश्रमिक पंद्रह हज़ार दे रखा है, लगान पाँच हज़ार है, लाभ पच्चीस हज़ार है और ब्याज पाँच हज़ार है। तो टोटल इनकम कितनी हो गई, राष्ट्रीय आय कितनी हो गई, पचास हज़ार करोड़। पचास हज़ार करोड़ आपकी राष्ट्रीय आय हो गई है। इसकी आपका ये क्वेश्चन होता है यहाँ पे कंप्लीट। इसका पार्ट वन बच्चों अपलोड है, जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है वहाँ पे, तो आप जाके जरूर देखोगे। तो ये है आपका प्रश्न नंबर तीन, निम्न सूचनाओं के आधार पर सकल घरेलू उत्पाद तथा सकल राष्ट्रीय उत्पाद ज्ञात कीजिए। तो निम्न सूचनाओं के आधार पर आपको इसमें ज्ञात करना सकल घरेलू घरेलू उत्पाद यानी कि जीपीपी, इसको इंग्लिश में शॉर्ट फॉर्म में जीपीपी बोला जाता है, gross domestic product GDP, okay, ये हो जाएगा आपका जीडीपी, जीडीपी हो जाएगा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। तो शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद ये हम कैसे निकालेंगे, तो इसे निकालने के लिए सिंपल है, आपको चाहिए शुद्ध ये यहाँ आएगा शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्लस घिसावट माइनस, इसमें माइनस कर देंगे आयात और निर्यात का अवशेष, इसमें से माइनस कर दिया जाएगा। तो इसे आप नोट कर लो क्योंकि फॉर्मूला भी आपको आना चाहिए। इसके बाद जो इसमें दिया हुआ था आपको घिसावट व्यय जो भी दिया हुआ है इसमें, ये सारा हमने इस ऐड करके जो आयात निर्यात है 2000 आयात निर्यात हमने माइनस कर दिया, तो आपकी राष्ट्रीय आ गई इसमें पचास हज़ार करोड़। क्लियर है किस तरीके से माइनस हुआ है ये देख सकते हो आप। इसमें से इसको प्लस माइनस कर दो, माइनस कर दोगे तो यहाँ पे प्लस, यहाँ से सात हज़ार में से दो हज़ार गए तो कितने बचेंगे, टोटल पाँच हज़ार बचेंगे, और यही आपका यहाँ पे आंसर आ गया है। क्लियर है। इसके बाद आपका है सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि जीएनपी, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। ये हम नेशनल लेवल पर बात कर रहे हैं, वो हम डोमेस्टिक लेवल पर बात कर रहे थे। फिर इसमें शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद प्लस घिसावट व्यय, तो बहुत सिंपल था ये। तो उसमें शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद और प्लस जो घिसावट व्यय है इन दोनों को ऐड कर देंगे तो फिफ्टी टू थाउजेंड करोड़ रुपए आपके हो गए हैं। तो I hope आपको समझ में आई होगी। अगर आपको इसका पूरा जो पूरी इकोनॉमिक्स में अगर आपको कुछ टॉपिक क्लियर करने हैं, जो भी क्लियर करना है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर इसे समझाऊंगी। और अगर आपके पास ज्योग्राफी भी है, ज्योग्राफी के सारे के सारे आपके प्ले वीडियोस वगैरह अपलोड हैं, तो अगर आपको ज्योग्राफी की सारी वीडियोस देखनी है तो यहाँ जाके आप यहाँ पे इस चैनल पे जाके देख सकते हो। यहाँ पे ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट अपलोड कर दी है, एक बुक पूरी की पूरी वहाँ पे अपलोडेड है, तो आप ज़रूर जाएं और देखें। तो इसमें हमने तीन तीन प्रश्न कंप्लीट किए हैं आपके, और बाकी का जो आपका नेक्स्ट है वो हम बाद में करेंगे। ये देख सकते हो आप, इस तरीके से आपका क्वेश्चन है। ये एक डायग्राम है, इसके साथ जो आपको इसे करना है। और ये आपका सेकंड क्वेश्चन कंप्लीटेड है, यहाँ थर्ड क्वेश्चन कंप्लीटेड है, और ये आपके दो पार्ट में था। सकल घरेलू उत्पाद ये मैंने आपको बता दिया है, ये जीडीपी है, कंफ्यूज मत होना। सकल घरेलू उत्पाद यानी कि ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, घरेलू यानी कि डोमेस्टिक, क्लियर है। उसके बाद आपका ये है सकल राष्ट्रीय उत्पाद यानी कि ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट। तो एक एक चीज़ एक्सप्लेन करी गई है बहुत अच्छे से, तो प्लीज़ बच्चों कमेंट करके जरूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी है, और सब्सक्राइब करना चैनल को, और इसे अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करना। और आपके ट्वेल्थ क्लास के बाकी असाइनमेंट्स भी इसमें अपलोड हो गए हैं, तो ज़रूर जाएं चैनल पे विजिट करें, देखें। इंग्लिश और हिंदी के जो आपके असाइनमेंट है वो भी अपलोड हैं, तो आप वहीं पर जाएँ और जाके ज़रूर उसे देखें। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट असाइनमेंट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। और आपके जितने भी असाइनमेंट्स आएंगे सारे इस पर अपलोड होंगे। Okay, thank you so much.